नमस्कार आप देख रहे हैं Arial News और मैं हूँ आपके साथ में मॉनिका आईए नज़र डालते हैं आज यानी के 28 अक्टूबर 2021 की खास ख़बरों पर पेगसेस जासुसी मामले की जाज करवानी की आचिकाओं पर सुप्रीम कोट ने फैसला सुना दिया है अदालत ने जाज के लिए एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया है जो सुप्रीम कोट के रिटायट जस्टिस आर वी रविंदरन की अधिक्षता में काम करेगी तारेस कमेटी से कहा गया है कि पेगसेस से जुड़े आरुपों को तेजी से जाज कर रिपोर्ट सौंपे अब आठ हफते बाद फिर इस मामले में सुनवाई की जाएगी वही सुप्रीम कोट ने उस अरजी को खारीज कर दिया है जिसमें सरकार ने अपना एक्सपर्ट पैनल बनाने की मांग की थी कोट ने कहा है कि सरकार द्वारा राश्य सुरक्षा की सिर्फ बात करने से अदालत मूग दर्शक नहीं बन के रह्जब और इसके साथ एंसीबी के वरिष्ट नेता और मंत्री नवाब मलिक ने आरेन खान ड्रग्स मामले में एक नया खुलासा करते हुए वो द्वार को आरोप लगाया है कि एंसीबी ने टार्केट कर कुछ लोगों को पकड़ने के लिए शिप पर रेड की थी उन्होंने वानखेडे पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि पार्टी में एक अंतराश्य ड्रग माफिया था जिसे जान बूच कर जाने दिया गया मलिक ने आगे कहा कि इस डारी वाले माफिया ने ड्रग पार्टी का आयोजन किया था वहीं उसकी गल्फरेंड की तस्वीरें भी मेरे पास हैं जिसमें वैं बंदुक के साथ नजर आ रही है मलिक ने आगे कहा कि मुझे लगता है कि डाडी वाले की बानखेडे से मितृता है हालंगी मलिक ने मीडिया को अभी उनकी तस्वीरे और वीडियो जारी नहीं किये हैं लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा है कि हमने इस एंसिबी अधिकारियों को दे दिया है और अगर विजांच नहीं करेंगे तो हम इन्हें सारवजनिक कर देंगे और इसकी साथ इंडोनेशिया के पहले राशपती सूखंणों की बेटी सुकमावती सुकंण पुत्री ने इसलाम छोड़ कर हिंदू धर्म की रहा पकर ली है पताने सुकमावती ने मंगलवार को इंडोनेशिया की सबसे ज़्यादा हिंदू आवादी वाले स्टेट बाली में एक सेरेमेनी सुधी वादानी के दौरान हिंदू धर्म सुईकार किया पताने सुकमावती सुकर्णो की तीसे नंबर की बेटी है उनका पूरा नाव दायहा मुतियारा सुकमावती सुकर्णो पुत्री है उनके हिंदू धर्म सुईकार करने का समाहरो बाली के बाले आंगोंग सिंगा राजा जिले में सुकर्णो हेरिटेज सेंटर में किया गया थ और इसी की साल स्टार केड आरेन खान इन दूनों डुग्स केस में फसने की बाद आर्थर रोड जेल में हैं। के केस की कमार नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के जोर्नल डिरेक्टर समीरवान खेड़ी के पास है वहीं समीरवान खेड़े जो दस साल पहले शारुख खान को भी कस्टम ड्यूटी ना भड़ने के आरोप में पकड़ चुके हैं दरसल साल 2010 में समीरवान खेड़े ने हॉल नहीं बढ़ा गया था ऐसे में उन्हें एरपोर्ट पर ही रोक लिया गया था बदारें एंसीपी के जोना डिरेक्टर समीर वान खेड़े उस समय एरपोर्ट की कस्टम ऑफिस में बतार असिस्टेंट कमिश्णा ड्यूटी दे रहे थे कस्टम चार्ज ना देने की कारण शार को डेड़ लाक रुपे का जर्माना भी चुकाना पड़ा फिलाल इस खास कबर में इतना ही देशे पदेश की तमाम बड़ी खबरे देखने के लिए देखते रहे है एरियल न्यूट